एक family होते हैं जिसमें 4 वच्चे और एक mother होती है इस family में murder हो जाते हैं तो इसके बाद सिर्फ brother और एक sister बची हुई होती है murder का चो इलसाम होता है ये भाई पर लग जाता है क्योंकि छोड़ी sister ने बता हुआ होता है कि मेरे भाई नहीं murder किया है अब ये छोटी वच्ची जब बढ़ी हो चुकी है तब उसे पता चलता है कि शायद उसके ब्रदर ने ये खून किये ही नहीं थे आज की मूवी डार्क पेसेस ये बहुत ही कंपेलिंग मिस्ट्री थिलर है जैसी स्टोरी आगे बढ़ती जाती है बहुत सारी चीज़े अनफोल्ड होती रहती है आपको कभी भी ये मूवी बोर नहीं होने देगी एक बहुत ही बेस्ट मूवी गॉन गल जो भी एक मिस्ट्री थिलर ही थी उसके ही राइटर ने ये मूवी लिखी है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मुदर लिभी को कह रहे होती है कि तुम से बहुत ही प्यार करती हूँ यह हमेशा तुम याद रखना यह एक फ्लैश बैक का सीन था इसके बाद लिभी हमें होस्पिटल में दिखाई गई है और इसे पूछा जा रहा होता है कि मर्डर किसने किया था अब हमें प्रेजेंट दिखाया जाता है और लिभी बड़ी हो चुकी है लिभी हमसे कहे रहे होती है कि मार्टर हो जाने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे help की थी बहुत सारे पैसे उसे मिले थे इस पैसों से अगर वो कुछ भी ना करे तो भी यह रह सकती थी और इसने यही किया है अब वो बड़ी हो चुकी है फिर भी उन्हें पैसों पर वो जी रही है अब यह इसके अकाउंटन के पास आ चुकी है यह हमें दिखता है इसका अकाउंटन के से कहता है एक बड़ी प्रॉलम आ चुकी है तुमारे जो सब पैसे थे यह सब अब खतम हो चुकी है लीवी को बिलीव नहीं होता लीवी को जो लोग पैसे पहचते थे अब वो नहीं बेच रहे अब वो बड़ी हो चुकी है और लोग इस इंसिडन्ट के बारे में भूल रहे है लीवी ने इस इंसिडन्ट पर एक भूग भी लिखा था उसके भी ज़्यादा कॉपेज वगरा सेल नहीं होए लीवी है सुनकर सप्राइस्ट होती है लीवी कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है अब वो क्या करेगी यह उसे पता नहीं है उसका अकाउंटर उसे कहता है कि एक अच्छी बात हो सकती है अब तुम फाइनली अपने लाइफ में कुछ कर सकती हो लीवी एक टोटल लुजर होती है उसे लाइफ में क्या करना है कुछ काम करना है या नहीं ये भी पता नहीं होता लीवी जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे लेटर पड़े हुए होती है एक लेटर जब वो open करती है तो उसे invitation आया हो होता है अगर वो उस जगा पर जाए तो उसे बहुत सारे पैसे मिल सकते है जिस आत्मी का यह लेटर होता है उसे फिर वो call करती है वो उसे मिलने के लिए एक laundry के हाँ बुलाता है लाईल अपने आपको introduce कराता है और कहता है कि मैं मेरे club में तुम्हें invite करना चाता हूँ लाईल एक club चलाता है जिसमें सब जो लोग होते यह सब murder में ही interested होते है यह murder solve करने कोशिश करते है murder के जो victims होते हैं इसे वो बात करते है murder के बारे में सब 33 जगरा बनाना इन्हें अच्छा लगता है अब इस club में Libby को लाईल बुला रहा होता है Libby को 500 डॉलर्स मिलने वाले होते हैं और वो खेती है कि अब मुझे 1000 डॉलर्स चाहिए लाईल 700 डॉलर्स में उसे मना लेता है उसे ये भी कहता है तुम्हें उस incident के बारे में हमसे बात करने पड़ेगी अब हमें फिर से जब Libby छोड़ी थी वो पास दिखाया जाता है इसमें इनकी मदर इनके लिए breakfast बना रही थी तभी वहाँ उसका brother आया इस brother का नाम Ben होता है Ben वहाँ से जा रहा था पर मदर ने उसे रोक लिया उसे breakfast खाकर जाना चाहिए इसलिए उसने उसे रोका होता है Ben ने एक hat पहने होती है उसकी मदर इसके लिए उसे टोकती है पर वो मानता नहीं उसकी sister फिर उसे join करती है और फिर से उसकी hat की बात आती है उसकी hat निकालने के लिए उसे बोला जाता है तब इसने अपने hairs dye कर लिए होते है सबको शौक लगता है क्योंग उसके natural hair नहीं है Ben जो है यह बहुत ही weird बच्चा है यह सैतान पर believe करता है और अपने diary में कुछ भी weird जीज़े लिखता रहता है इसके बाद हमें present दिखाय जाता है और Libby अब Lyle के कि लब में आ चुकी है यहाँ पर जो लोग होते हैं यह बहुत enthusiastic होते हैं Actually murder कैसे किया गया होगा यह सब वो try करकर देख रहे होते एक role play कर रहे होते है Libby को यह सब uncomfortable लगता है पर Lyle केता है कि तुम उपर चलो उपर जो सब लोग है यह बहुत ही professionals है Lyle ने बहुत सारे लोग को यहाँ लाय होता है private investigator जो अब retire हो चुके है यह सब लोग यहाँ आय होते है यह सब मिलकर आप murders की चानपिन कर रहे होते है Lyle Libby को कहता है कि अब हम एक serial killer को ढूण रहे है तुमारे mother का जब murder हुआ था तो उसी area में हो था हम उसे आप ढूणना ही वाले है यह हम देखते हैं कि बहुत सारा paper work वेगरा होता है Libby को फिर एक आदमी जो murder हुआ था इस सब की details बताना start करता है वो कहता है कि तुमारी भाई पर सब आरोब आ चुका था तुम बहुत ही छोटी थी और तुमारे words पर believe नहीं किया जा सकता था फिर भी तुमारे प्रदर को जेल में डाल दिया गया तुमारे रदा सैतान पर believe करता था तो इसलिए सब लोगों ने यह मान लिया तुमारे फादर भी पागल है वो भी घर छोड़ कर चले गए थे वो वापस आ सकते थे और तुमारी फैमिली को मार सकते थे उन पर किसी ने भी शक नहीं किया यह आदमी फिर लिभी से पुछता है क्रिसी का जो स्कैंडल हुआ था इसके बारे में तुमारे मदर ने कैसे रिया किया था लिभी को किसी भी क्रिसी के बारे में पता नहीं होता यह बहुत ही चोटी थी तो बहुत सारे इसे चीज़े पता नहीं है क्रिसी एक लड़की थी जिसने बेन पर आरोप लगाया था कि उसने उसका रेप किया है उसके साथ सैतान की वार्शिप वो कर रहा था यह सो जब चीज़े है यह लिबी को अभी तक पता नहीं है यहाँ एक औरत होती है वो कहती है कि तुमने जूर बोला था और अपने भाई की तुमने पूरी जिन्द की बरबात कर दी वो बहुत यह अच्छा अदमी है वो पेंटिंग करता है उसने अब डिग्री भी ले ली है यह इसे लायर बुला रही होती है लिबी फिर चिर जाती है उठती है कि तुम्हें उस रात के बारे में कुछ भी पता नहीं है अभी यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से पास दिखाया जाता है यहाँ में बेन दिखता है बेन कुछ डग्स करने वाले बच्चों के पास आकर बेट जाता है बेंट अपनी स्कूल में cool है ऐसा दिखाना चाता है इसी वज़े से इन बच्चों के साथ वो अब hangout करना चाता है ये बच्चे इसे cool नहीं समझते और इसे वहाँ से निकल जाने के लिए कहते है इन बच्चों को जब पता जलता है कि बेंट सायदान की पुजा करता है तब इसमें इंट्रस्टेट हो जाते है ये भी इनके साथ hangout करना चाता है तो ये stories बताना start कर देता है इसके बाद मदर हमें दिखती है और उसके बाद से गात में आता है इसे उसने loan लिया होता है ये उससे कह रहा होता है हमारे जो crops है ये अच्छे big near है मदर farming ही करती है ये थी है कि पीछले साल अच्छे crops ने आये थे पर इस साल अगर अच्छे crops आ गए तो सब कुछ बदल सकता है याद में कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जो तुम investigation कर रहे हो इसमें मैं भी तुम्हारा साथ दोंगे पर इसके लिए उसे पैसे लगने वाले होते है लायल भी ये पैसे देने के लिए मान जाता है इसके बाद लिली उसके ब्रदर से मिलने जेल में आती है लिभी का ब्रदर उसे कहता है कि अब उसने high school diploma complete कर लिया है वो degree ले रहा है ये बहुत ही खुश लिभी को देखता है तो लिभी पुछती है कि ऐसा क्या हो चुका है क्या तुम अब कॉर्ड ओपर बिलीव करने लग गये हो ये कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है लिभी पुछती है कि क्या तुम मुझे पर नाराज नहीं हो ये कहता है कि मैरे बहुत सारे लोगों पर गुशा है पर तुम उसमें नहीं हो लिभी कहती है कि मुझे पता है कि ये तुम नहीं किया था लेन कहता है कि मैंने कोट में जो भी कहा वो सब कुछ गलत कहे दिया था तब मेरे स्कूल में मुझे कूल बनना था इसलिए मैं यह सब कह रहा था मुझे इसके कंसिक्वेंसेस कुछ समझ मैंने आ रहे थे लीवी पूछती है कि अगर यह सच है तो तुमने अपिल क्यों नहीं की थी इसका प्रदर कुछ भी बोल नहीं रहा होता तो इसके गुस्से में यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से पास्ट का बेन दिखाया जाता है यह उसकी गल्फरेंड के साथ है यह इस दिन उसे मिलने के लिए आता है तो इसके गल्फरेंड बहुत ही चीड गई होती है इसके गल्फरेंड का राम डियोंडरा होता है डियोंडरा उसे अपने रूम में लेकर जाती है और दोने इंटिमेट हो जाते है इसके बाद उसे पूछ थी है कि इसकुल में तुम्हारे बारे में कुछ भी बाते की जा रही है तुमको छोटी लड़कियों को खेत में लेकर गए और तुमने सेतान की फूजा की थी तुमने उन्हें मुलेज्ट भी क्या है ये भी बात की जा रही है बेन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है यह सब अफवाय है यही नेक सिन में हम देखते है कि इन बज्चों की मदर को मिलने उसके सिस्टर आई हुए हुए हुथ है इस सिस्टर है इस सिटी में रहती है और अच्छे से कमा वगरा लेती है मदर अब उसे जो भी सब प्रॉलम से इन सब के बारे में कह रही हुती है मदर बेन को लेकर भी बहुत ही परेशान है बेन की जो गर्फरेन है वो प्रेगनन्ट है अब यह दोनों मिलकर यहाँ से भाग जाने वाले है पर इन्हें पैसों की प्रॉलम है डियोन ड्रा का जो ब्रदर होता है यह बेन से कहता है कि तुम्हारे फादर से तुम पैसे ले सकते हो बेन कहता है कि मेरे फादर तो बहुत ही गरीब है डियोन ड्रा का ब्रदर कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने बहुत सारा वीड उनके पास देखा था ये ड्रक्स सेल करते हैं तो पैसे इनके पास हो सकते हैं इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते हैं लीवी को लायल समझा रहा होता है कि तुम्हारे ब्रदर ने जो भी टेस्टेमोनी दी वो सब गलत हो सकती है तब ये सेतान वेगरा इसके वार्शिप करने का एक ट्रेंड ही चल रहा था सब बचे इसकी स्टोरी बना रहे थे बेन पर छोटी लड़कियों को मोलिस करने के चार्जेस लगे थे इसमें ही एक का नाम क्रिसी केट्स था अब लीवी को इसके बारे में पता चल चुका है तो क्रिसी केट्स के मदर से क्रिसी केट्स का वो नंबर ले थी है हम फिर से पास्ट में देखते है कि मदर को प्रिंसिपल ने बुलवाय होता है बेन ने जो सब किया है ये उसे बताया जाता है यह रोने लग जाती है अगर सचनुज में ऐसा हुआ होगा तो वो बहुत ही ट्रवल में है बेन कोप लॉयर भी लगेगा और इतने सारे पैसे इसके पास नहीं है यह सच निकालने के लिए क्रिसी की घर पर जाती है वहाँ पर उसके पैरेंट्स वेकरा भी होते है क्रिसी के भादर बहुत ही चिड़ गए होते है क्रिसी से जब मदर पुछती है तो वो भी सब कुछ बता देती है अब मदर को लगता है कि वो एक अच्छी मदर नहीं है उसके घर में सब प्रॉब्लम चलती रहती है इसी वज़े से बेन नहीं किया होगा कभी-कभी उसे लगता है कि उसे सूसाइड कर लेनी चाहिए अगर वे कर लेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा उसकी जेस्टर उसके बच्चों का ख्याल रख सकती है इसस्टर उसे समझाती है कि ऐसा मत बोलो तुम एक अच्छी मदर हो तुम हमेशे आपने बच्चों का खयाल रखती हो फिरसे हमें प्रेजन दिखाये जाता है और लीबी क्रिसी से मिलने के लिए आती है क्रिसी से जब लायल सब कुछ पोछता है तो क्या हुआ था ये सब बता देती है लीबी पहचान जाती है कि जुट बोल रही है उस पर वो थोड़ा सा वे बिलिव नहीं करती लायल को लग रहा होता है कि फैमिली को मारने वाला क्रिसी के फादर ही थे लायल बिल पे करने के लिए चला जाता है तो क्रिसी से लीबी बात करती है वो कहती है तो मारे फादर का मुझे एड्रेज चाहिए क्रिसी इसके लिए 50 डॉरस मांगती है लीबी उसे देती है क्रिसी उसे थोड़ा सा टाइम मांगती है क्योंकि अपने फादर से वो बहुत ही जादा टाइम हो चुका है और मिली नहीं है अब हम फिर से पास देखते हैं तो इन सब बच्चों के जो फादर थे वो घर पर आये थे मदर और फादर की फाइट हो चुकी थी फादर को कुछ पैसे चाहिए थे और मदर उसे दे नहीं रही थी यह फादर इस पर चीट कर ही वहाँ से निकल गया था लीबी अब अपने फादर को ढूड़ना जाती है एक जगा से वो पता ले थी है और उसके फादर एक बन फैक्टरी में रहे रहे होते हैं यह जब यहाँ पोचती है तो पहले इसके फादर उसे पहचानते नहीं जब बचपन की मेमरी वो शेर करते है तो फादर को बिली हो जाता है कि उसकी हे डॉटर है लीबी अपने फादर से कहती है कि तुम अब बुढ़े हो चुके हो अगर तुम ने यह किया था तो तुम अब सब कुछ बता सकते हो उसके फादर कहते है कि मैंने यह सब कुछ नहीं किया है यह कह रहे होते है कि जब मैंने डियोंडरा के भाई की गाड़ी बाहर देखी तो यह मुझे पता जल गया था कि कुछ ना कुछ तो ट्रॉबल है यानि कि लीवी के फादर ने रात में वहाँ कुछ देखा था लीवी को इसके बारे में कुछ भी आईडा नहीं होती दियंडरा के बदर से बेन के फादर ने बहुत सारे पैसे लिये थे और वो उसे वो मांग रहे है यह बेन के लिए है यह भी उन्हें कहा जाता है बेन अमने फादर से मिलता है और कहता है कि अब मैं भी फादर बनने वाला हूँ बेन के फादर कहते है यह क्या तुम शूर हो कि यह तुम्हारा ही बच्चा है बेन थोड़ा सा सस्प्रीशियस हो जाता है आद में जब यह सब घर आ रहे होते है तो डियंडरा और उसका भाई यह तोनों ड्रक्स करने लग जाते है इसके बाद यह तलवार वगरा निकालते है और जाकर सैतान के लिए सैक्रिफाइज लेना चाते है यह बेन के सामने ही एनिमल्स को मारते है प्रेजन में हम देखते है कि लिभी अपने ब्रदर से मिलने के लिए आती है उसने जो सब प्रोग्रेस की है इन्विस्टिकेशन में वो सब उसे बताती है इसका प्रदर उससे कहता है कि ब्लीज यह सब मत करो तुमने उस वक्ट जुट बोला था इसी वज़े से मेरी सब लाइब बरबाद हो चुकी है पर फिर भी मैंने तुम्हें माफ कर दिया है तुम यह सब कर रहे हो तुम मुझे यह सही नहीं लग रहा बैन बिलीव नहीं करता कि उसके फादर ने यह सब क्या होगा पिन लिभी से कहता है क्या तुम्हें अभी सचमच में कुछ भी डाउट है कि ये मैंने किया था लीबी कहती कि हाँ मुझे लगता है क्योंकि हमारी फैमिली बहुत ही घटिया है मैंने भी लोगों को हर्ट किया है कभी-कभी मुझे लगता है कि हमारी जीन्स में ही ये सब चीजे है इसका ब्रदर उसे कहते है कि मुझे लगता था कि मैं ही इंप्रिजन्ट हो तुम अपने ही खयाली दुन्या में एक जेल में बन चुकी हो ये भी सची होता है लीभी कभी भी सत्में से उबर नहीं पाई है फिर जामें पास दिखा जाता है और मदर अपने बेटियों से पूछ रही होती है क्या बेन ने कभी तुमें कुछ गलत तरीके से टच किया है इसकी सब बेटिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो बहुत ही वीर्ड है उसके रूम में बहुत ही गलत गलत चीज़े है मदर रात में जाकर सब चीज़े देखने लग जाती है यहाँ बेन की डायरी में सैतान की रिलेड़ेट बहुत सारी चीज़े लिखी होती है यह सब वो देखती है क्रिसी को अपने फादर का पता उसे देना था जब ये उससे मिलने के लिए आती है अब वो उसे सच पताती है क्रीसी कही थी है कि जब मैं छोटी थी तो बेन मुझे सिखाया करता था मुझे उस पर क्रश हो कई थी मैंने जब उसे बताया तो उसने ठुकरा दिया वो हमेशा मुझे अच्छी तरीके से पेश आता था कभी भी उसने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया था जब उसने मुझे ना बोल दिया तो मैं उस पर चिट गई थी उन दिन डिवी पर जो दिखाया जाता था कुछ लड़कया मोलेस्ट हो चुकी है तो यही चीजे सब मैंने पुलिस को बता दी थी एक्च्छल में वैसा कुछ भी नहीं हुआ था लिवी को अपने ब्रदर के लिए बहुत बुरा लगता है फिर सही हम पास देखते है और मदर से मिलने के लिए एक आदमी आया हुआ है यह उसके सब ड्रबल्स दूर कर सकता है यह इसे एक डील कर रही है अब हम फिर से present देखते है present में Libby और Lyle दोनों Dionra की ब्रदर से मिलने के लिया थे इसे वो Dionra की बारे में पूछ रहे होते यह कहता है कि Dionra 25 यह से missing है Dionra का और एक name था इसके बारे में इन दोनों को पता जल जाता है Dionra missing थी क्योंकि उसका सचमुच नाम जो है यह किसी को पता नहीं है Libby जब Dionra का new name search करती है तो Dionra का पता उसे मिल जाता है फिर से past हम देखते हैं यह Dionra pregnant है तो अपने boyfriend यानि की बेन को कह रही होती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए बेन के घर पर उसकी कुछ पैसे है यह वो लेकर आ सकता है बेन उस पर शक कर रहा होता है कि क्या सचमुच में यह इसका ही बेटा है तो उसे वो मारती हो और कहती है मैं सिर्फ तुमसे बैर करती हूँ यह फिर रात में बेन के घर पर जाकर पैसे लेकर आने वाले होते हैं फिर से प्रेजन में लिवी अब डियोंडरा से मिलने के लिए आती है डियोंडरा सप्राइस्ट होती है पृर वो कहती है कि मुझे हमेशा से लगा था कि तुम कभी न कभी तुम मुझे धूंडी लोगी लीवी जब उस incident के बारे में डियोंडरा से पूछती है तो डियोंडरा कहती है कि उस रात मैं अपने घर पर ही थी बेन तुमारे घर पर जाकर सब पैसे लेकर आने वाला था हम भाग जाने वाले थे पर सुबह तक वो घर पर आया ही नहीं सुबह मुझे मर्डरस के बारे में पता चला हम पास देखते हैं और वहाँ पर डियोंडरा और बेन दोनों बेन के घर पर आ चुके है यानि कि बिचले सीन में डियोंडरा जो लीवी से कह रही थी है यह सब कुछ जूट था प्रेजेंड में लीवी डियोंडरा पेगिनन थी तो उसे बच्ची भी हो चुकी है इसे भी बो देखती है लीवी के लिए सब कुछ जादा हो जाता है वो डिरेक्ली बाथ्रूम में चली जाती है बातरों में उसे देखता है कि उसके मदर का जो निकलेस था ये डियोंडरा के पास है या वो suspicious हो जाती है जब लीवी नीचे आती है तो उसके सर पर डियोंडरा की बेटी वार कर देती है और लीवी यही बेवस हो जाती है पास्ट में हम देखते हैं कि डियोंडरा और बेहन तोनों घर पर थे तभी इनकी बड़ी सिस्टर वहाँ चुकी थी यह चिलाने लग गई थी तो डियोंडरा उसका गला दबाने लग गई तभी एक आदमी घर में आया था मदर जिस आदमी से डिल कर रही थी यह वही आदमी है वो अंदर आया और मदर को उसने मार दिया बेहन आवाज आ रहे थी यह सब देखने के लिए गया तो डियोंडरा ने उसकी सिस्टर को मार दिया जिस आदमी ने मदर को मारा था इसकी छोटी सिस्टर को भी उस नहीं मार दिया यहाँ से लीवी एसकेब हो चुकी थी जब एक killer भास से चला गया तो बेन को पता चला कि डियोनरा ने उसकी सिस्टर को मार दिया है अब हमें इसके बारे में किसी को भी बताना नहीं है तुमारी मदर का insurance भी हमें मिलेगा इन पैसों से हमाची life start कर सकते है डियोनरा बेन को बोली कि तुम जाकर सिर्फ लीवी को अब मार कराओ लीवी एक जगा पर छुपी हुई थी उसके पास गया और उसे कहा कि यहां से बाहर मत निकलना उसने यहां लीवी को बचाया था अब हमें पता चल चुका है कि बेन प्रीजन में क्यों कुछ भी नहीं बोल रहा था डियोनरा और उसकी बेटी है यह उसकी family है इसे ओर ट्रबल में नहीं लाना चाता अगर उसने सब कुछ सच बता दिया तो डियोनरा जिल में चली जाएगी और उसकी बेटी का क्या होगा यह रास वो दफना रहा था डियोनरा की बेटी ने लीवी के सरबर वार किया था क्योंकि लीवी सब को जब जान सकती है क्रॉस था है लीवी ने ले लिया है ये उसे पदा चल गया था लीवी को अब ये दोनों मिलकर मारने वाली थी तब लीवी यहां से एसकेप करके लीवी को ढूंटे ढूंदे लाइल भी वहा गया लीवी को रात में ढूंदनी पाए अब हम देखते हैं कि लीवी को बारे में सब पुलिस को पदा चल चुका है लाइल लीवी को कहता है कि जो आदमी था जिसने सब लोगों को मार दिया था वो एक सीरियल किलर था तुम्हारी मदर ने उसे पैसे दिये थे जो भी लोग कर्जे में डूपते थे उनके पास जदा था और उने मार देता था वो लोगों को हेल्फ करा है ऐसा उसे लगता था तुम्हारी मदर नहीं उसे बुलवाय था एक्चुन में प्लान ये था कि सिर्फ मदर मरने वाली है पर ये सिर्यर किलर ही था तो सब लोगों को मार कर वो हास से चला गया था दूसरी सिस्टर का खोण डियोंडरा ने किया है तो पुलीस भी अब उसके पीछे पढ़ चुकी है बैन इनोसंट है इस वज़े से अब वो जेल से निकलने वाला है लीवी उसे आकर मिलती है लीवी कहती है कि हमारे सिस्टर को डियोंडरा ने मार दिया था पर फिर भी तुम उसे कवर कर रहे थे बैन कहता है कि मैं डियोंडरा से प्यार करता था मेरा बच्चा आने वाला था इसलिए मैंने सिक्रेट दबा कर रखा था लिवी उसे sorry कहती है उसने जुट बोला था कि उसके ब्रदर नहीं यह सब किया है actual में उसने कुछ भी देखा नहीं था बेन पुछता है क्या अब हम फिर से family बन सकते है लिवी कहती है तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानती और तुम मेरे बारे में भी कुछ नहीं जानते हम एक दूसरे को जान भी नहीं सकते पर फिर भी तुम मेरे प्रदर हो यह हमेशा family रहने वाले है इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया है बेन कहता है कि जब हम छोटे थे तब सब चीज़े गलत थी ऐसा नहीं है As a family हमरे पास बहुत सारे अच्छे moments थे वो हम कभी भी याद नहीं कर दे उसी यह सब याद है यह जब पहार निकलेगा तो बेन उसे सब कुछ बताने वाला है लिली हमसे कहती है सच-चुच में ऐसा ही था मदर के मर जाने के बाद सब कुछ निकेटू चीज़े ही मुझे दिख रही थी पर हम एक अच्छी family थे बेन भी एक अच्छा प्रदर था यह भी मैं भूल चुकी थी लाइफ की अब वो positive side देखने वाली है और अच्छे से life जीने वाली है अब वो धूप में एक नए रास्ते पर जा रही है यह में दिखाया जाता है और यह मुवी यही end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसी मुवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकान दबाना में मत भूले हम फिर से मिलेंगे और एक नए मुवीज के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आपने आपका खैल रखिये